हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे नींबू का खट्टा अचार, जो बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और सालों साल चलता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। चलिए हम बनाते हैं नींबू का खट्टा अचार। उसके लिए मैंने लिए हैं बीस नींबू और इनको कट कर लिया है और इनके बीज को निकाल कर अलग कर लिया है। आप नींबू के टुकड़े अपने हिसाब से कर सकते हैं, चार, आठ जैसे भी छोटे बड़े टुकड़े। और अब मैं नींबुओं पे डाल रही हूँ नमक, डेढ़ चम्मच डाला है और हल्दी पाउडर। और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसको दो दिन के लिए रख देंगे ढककर, ताकि हमारे नींबू थोड़े से गल जाएँ और आप इसको थोड़ी देर के लिए धूप में भी रख सकते हैं। दो दिन के बाद हम कढ़ाई को गरम करेंगे, अपने नींबुओं को निकाल कर रख लेंगे और कढ़ाई को गरम करेंगे और उसमें डालेंगे सरसों का तेल। ध्यान रखें, नींबू का अचार बनाने के लिए, कोई भी अचार बनाने के लिए हमें सरसों का तेल ही यूज़ करना है और उसको गरम होने देंगे और उसमें डालेंगे हम हींग। हींग डालने से हमारे अचार की जो लाइफ है वो थोड़ा और लंबी हो जाती है। हींग से शुद्धता आती है और हमारा अचार थोड़ा लंबे समय तक चलता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। इसमें डाली है मैंने एक टीस्पून हींग और जैसे ही हम हींग डालेंगे वैसे गैस को कर देंगे बंद, नहीं तो गैस बंद नहीं करेंगे तो हमारी हींग जल जाएगी। अब तेल को ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा तेल ठंडा होगा तब तक हम और काम कर लेते हैं। अचार में डालने के लिए मैंने लिया अजवाइन, कलौंजी और ये सौंफ। कलौंजी को करायल भी बोलते हैं और यूपी में मंगरेल भी बोलते हैं। और तवा गरम करेंगे, उसमें हम डालेंगे सौंफ। सौंफ को सेकेंगे और कलौंजी को भी सेकेंगे। अब हम लेंगे जो हमने दो दिन के लिए नींबू रखे थे गलने के लिए, उनको ये देखिए गल गए हैं, थोड़ा सा चेंज दिख रहा है। और अब इसमें डालेंगे हम अजवाइन। अजवाइन को हमने सेकना नहीं है। और नमक, नमक क्योंकि हमने पहले से भी इसमें डाल दिया था इसीलिए अब हम ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। और हल्दी भी डालना है, हल्दी भी हमने पहले ही डाल दी थी। और ये सिके हुए सौंफ और कलौंजी, इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। और जो हमारा तेल हमने गरम करके रखा था वो ठंडा हो गया है, अब उसमें हम सारी चीज़ें डाल देंगे। और इसमें अभी थोड़ी और चीज़ें डालनी हैं, वो मैं बताती हूँ आपको। इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे तेल में। और अभी डालेंगे हम इसमें लाल मिर्च। लाल मिर्च अपने हिसाब से डालिए, आपको जितना तीखा पसंद हो। मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच लाल मिर्च डाली है। इससे थोड़ा कलर भी चेंज हो जाता है और तीखापन भी आ जाता है। हमारा अचार अच्छा खट्टा और चटपटा बनता है।
अब हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। बस हमारा अचार बनकर तैयार है। देखा, बहुत ही आसान है अचार को बनाना। और अब हम इसे भर के रख देंगे कोई अच्छे से कांच के बर्तन में, या आपके पास जो भी बर्तन हो एयर टाइट उसके अंदर रखें ताकि इसमें हवा नहीं लगे, नहीं तो फिर ख़राब हो जाता है अचार। और आप इस अचार को सालों रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। आप भी बनाइए अपने घर पे ये अचार। और अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। ये देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है और गारंटेड है कि ये अचार ख़राब नहीं होगा सालों तक। आप ज़रूर बनाइए अपने घर पे इसी प्रोसेस से। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।